दोस्तों ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर होम्योपैथिक में दवा, अंतिम दवा और अंतिम एबीसीडी का जेड आता है, उसके बाद फिर कोई अक्षर नहीं आता। तो जेड शब्द पे ही zincum metalicum तीस पोटेंसी, बहुत अच्छी दवा है ये। zincum metalicum औषधि की मुख्य क्रिया मस्तिष्क संबंधी लक्षणों में विशेष रूप से होती है। ये औषधि ऊतकों को सुधारने में तेजी से क्रिया करती है और ऊतकों से संबंधित लक्षणों को समाप्त करती है। इस औषधि के प्रयोग से दबे हुए फोड़े, फुंसियां व स्रावों से उत्पन्न दूषित द्रव्य आदि दूर होते हैं। ये औषधि स्नायविक लक्षणों को ठीक करने, जीवनी शक्ति को बढ़ाने, मस्तिष्क की आशंका आदि लक्षणों को दूर करती है। ये औषधि रोग के समय निष्क्रियता की अवधि, रीढ़ की हड्डी संबंधी लक्षण, त्वचा व मांसपेशियों के बीच का दर्द, स्रावों से आराम मिलना जैसे लक्षण, भय के कारण गले का बैठ जाना, बेहोशी के लक्षण के साथ चेहरे का फीका पड़ना, चेहरा ठंडा पड़ जाना आदि लक्षणों में विशेष उपयोगी है। शरीर के अंदर खून की कमी के साथ उत्पन्न पागलपन, उद्भेद दब जाने के कारण उत्पन्न होने वाले रोग, पुराने रोग के साथ मस्तिष्क एवं रीढ़ की हड्डी संबंधी लक्षण, कंपन, नाचने से उत्पन्न बेहोशी और अस्थिर पद आदि लक्षणों में zincum metalicum का प्रयोग किया जाता है। इस औषधि के प्रयोग से खून में मौजूद लाल रक्त कणों की कमी दूर होती है और खून में लाल रक्त कणों को समाप्त करने वाले जीवाणु नष्ट होते हैं। ये जिनके शरीर में खून हेमोग्लोबिन कम है, उनके लिए ये बहुत काम की दवा है। शरीर के विभिन्न अंगों में इसके रोगी की मानसिक अवस्था रहती है। मन से संबंधित ऐसे लक्षण जिसमें रोगी की याददाश्त कमजोर होने लगती है, उसे थोड़े देर पहले ही कही हुई बात याद नहीं रहती। ऐसे रोगी शोर शराबा पसंद नहीं करता तथा हल्के शोर शराबा में ही गुस्सा हो जाता है। इसके अतिरिक्त काम करने की इच्छा न करना, किसी से मिलने या बातचीत करने की इच्छा न होना, दूसरे के कहे हुए बातों को दोहराते रहना, मन में बुरे विचार आना, काल्पनिक रूप से भयभीत रहना, विषानोन्माद और आलस्य तथा मूर्खता तथा पक्षाघात आदि मानसिक लक्षणों से ग्रस्त रोगी को जिंकम मेटेलिकम देना चाहिए। इस औषधि के प्रयोग से विभिन्न लक्षणों को भी ठीक होते हैं। सिर के लक्षणों में सिर चकराने के साथ ऐसा महसूस होना जैसे वह बाईं ओर गिर पड़ेगा। अधिक शराब पीने के कारण उत्पन्न सिर दर्द, सिर में पानी भर जाना, रोगी को ऐसा महसूस होना जैसे सिर एक ओर से दूसरी ओर लुढ़क रहा है, ऐसा सिर दर्द जिसमें रोगी अपने सिर को तकिए के नीचे दबाता रहता है। पश्चिम शिरोवेदना के साथ कपाल के ऊपर भाग में दर्द होना, सिर और हाथों को अपने आप चलते रहना, मस्तिष्क का थक जाना तथा स्कूल के बच्चे तथा व्यक्तियों को अधिक मानसिक कार्य करने से होने वाले सिर में दर्द, सिर का ठंडा होना, मस्तिष्क का धार गार में सिर के बाल झड़ना तथा गंजापन, मन में डर के कारण अचानक चौंक पड़ना, इस तरह के सिर से संबंधित लक्षणों में कोई भी लक्षण अगर है तो जिंकम मेटेलिकम से लाभ होगा। आँखों के लक्षणों में पस्तरी आर्म की चीसें मारता हुआ आँखों में दर्द, आँखों से अधिक आँसू आना, पलकों पर खुजली होना, आँखों में दबाव होने के साथ रोगी को ऐसा महसूस होना जैसे आँखों को सिर के अंदर दबा दिया गया हो, पलकों और भीतरी कोनों की खुजली और शतवश दर्द, पलकों का लटक जाना, आँखों के गोले घूमना, आँखों के ऐसे लक्षण जिसमें किसी वस्तु को देखने पर आदि ही दिखाई देती है तथा उत्तेजित पदार्थों के लक्षणों में वृद्धि होती है। आँखों से टेढ़ा दिखाई देना, आँखों से ठीक न दिखाई देना या धुंधला दिखाई देने के साथ तेज सिर दर्द, आँखों की वेत पटल यानी कि सफ़ेद भाग का लाल होना, उसमें जलन होना, जिसके कारण आँखों के अंदर के कोण अधिक प्रभावित होते हैं, ऐसे आँखों से संबंधित लक्षणों में से कोई भी लक्षण यदि किसी रोगी में है तो जिंकम मेटेलिकम देना चाहिए। कान के अंदर फाड़ती हुई सुई चुभने जैसा दर्द होने के साथ कान का सूज जाना, कान से बदबूदार पीप आना आदि कान से संबंधित लक्षणों में जिंकम मेटेलिकम का प्रयोग होना चाहिए। नाक के लक्षणों में नाक के अंदर ऊपर और घाव होने जैसा महसूस होना, नाक की जड़ में दबाव महसूस होना आदि लक्षणों में जिंकम का प्रयोग करना चाहिए। चेहरे के लक्षणों में चेहरा फीका पड़ जाना, होठ फटना तथा मुँह के कोने फट जाना, ठोड़ी पर लाल और खुजलीदार फुंसियाँ होना, चेहरे की हड्डियों में फाड़ता हुआ दर्द आदि चेहरे से संबंधित लक्षणों को रोगी को जिंकम मेटेलिकम देना चाहिए। मुँह के लक्षणों में दांतों का ढीला पड़ जाना, मसूड़ों से खून आना, दांतों में गुदगुदी होने के कारण दांत पीसने की आदत, मुँह में खून की तरह स्वाद बनना, जीभ पर फफोले पड़ना, बच्चों को दांत निकलने पर होने वाला दर्द, कमजोरी, पेट ठंडा और अस्थिर होना, इस तरह के मुँह से संबंधित लक्षणों में जिंकम मेटेलिकम का प्रयोग होना चाहिए। दोस्तों, ये जो दवा है जिंकम मेटेलिकम, ये लकवे की बहुत अच्छी दवा है। इसके अलावा ये जो वो वो क्या बोलते हैं, वो कुल्लों से लेके नीचे जो दर्द होता है उसको मैं मैं कहीं मैं दिमाग में चूक रहा हूँ, उसको डॉक्टर एम आई आर करवाते हैं और कहते हैं तुम्हारे वो चीज़ है, ऑपरेशन होगा। इस तरह के वो जो रोग है जो कुल्ले के अंदर दर्द पैदा करता है, उसके अंदर जिंकम मेटेलिकम तीस बहुत बढ़िया काम करती है। अगर मुझे याद आ गया तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा। और इसके अलावा ये जो दवा है ये खून को बढ़ाती है और बहुत सी बीमारियों के अंदर ये काम आती है, लेकिन ये नवीन रोगों के अंदर कम काम आती है। जो रोग पुराने होते हैं और जो रोग पेचीदा होते हैं, पेचीदा का मतलब कोई हाथ पैर नहीं होते, इस तरह के जो रोग होते हैं उसके लिए जिंकम मेटेलिकम का प्रयोग लाभदायक होता है। इसीलिए इस दवा को लास्ट के अंदर दिया है और इसका जितना प्रयोग होना चाहिए इतना प्रयोग होता नहीं है, पता नहीं क्यों नहीं होता है ये, जबकि बड़े काम की दवा है। जिंकम मेटेलिकम एक तरह के धातु से बनी हुई दवा है, इसलिए इसका कोई मदर टिंचर नहीं होता। ये सबसे बढ़िया तीस पोटेंसी दिन में तीन बार ले सकते हैं। कोई अंग का काम नहीं करना या लकवे जैसी स्थिति होना या घबराहट होना, इस तरह के कई रोग ऐसे होते हैं जो जिंकम मेटेलिकम से ठीक किए जा सकते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स, बहुत बहुत थैंक्स. इसके पहले मैंने वीडियो दिया अमलतास की चटनी का। अरे वो चटनी बनाओ तो कोई मेरे को भी भेज देना। हाँ।